पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं चार बजे की चार बड़ी खबरों की। कांग्रेस के बड़े नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री आरपीएन सिंह ने कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद बीजेपी का दामन थाम लिया है। इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी यूपी विधानसभा चुनाव में आरपीएन सिंह को स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ मैदान में उतार सकती है। आरपीएन सिंह यूपी में पूर्वांचल के पडरौना के रहने वाले हैं। दिलचस्प बात यह है कि कांग्रेस के स्टार प्रचारकों की लिस्ट में आरपीएन सिंह का नाम भी शामिल था। कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद आरपीएन ने एक पोस्ट शेयर किया, जिसमें उन्होंने अपने इस फैसले को नई शुरुआत बताई है। वहीं भाजपा मुख्यालय में सदस्यता लेने के बाद जहाँ उन्होंने बीजेपी का धन्यवाद किया, तो वहीं कांग्रेस पर भी जमकर निशाना साधते हुए नजर आए। तो भाजपा मुख्यालय में आखिरकार कई अटकलों के बाद सदस्यता ले लिया आरपीएन सिंह ने और बीजेपी का धन्यवाद किया। साथ ही उन्होंने कहा कि बीजेपी की उम्मीदों पर खरा उतरूँगा। इसके साथ ही उन्होंने कांग्रेस पर भी जमकर निशाना साधा। आपको बता दें कि उन्होंने सोनिया गांधी को पत्र लिखकर इस्तीफा दिया। इस्तीफा देने की जानकारी आज सुबह ही उन्होंने अपने ट्विटर के माध्यम से पोस्ट कर दी। ट्विटर पर पोस्ट कर उन्होंने अपने इस्तीफे देने की जानकारी दी। उसके बाद ही एक पोस्ट लिखा जिसमें उन्होंने अपने बीजेपी में शामिल होने की जो अटकलें थी उसको सही साबित करते हुए इस बात की जानकारी दी कि ये उनकी नई शुरुआत है। तो नई शुरुआत बताया है, बीजेपी का दामन थामा है, लेकिन आश्चर्यजनक बात तो ये है कि ऐसा भी नहीं था कि उनकी अनदेखी करी जा रही थी कांग्रेस में या उन्हें तवज्जो नहीं दी जा रही थी, बल्कि जो स्टार प्रचारकों की सूची थी उसमें आरपीएन सिंह का नाम भी शामिल था और इतने सब के बावजूद उनका ये इस्तीफा देना कांग्रेस के लिए बड़ा झटका है। बता दें कांग्रेस के बड़े नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री जिनका काफी दबदबा भी रहा है अपने क्षेत्र में, आरपीएन सिंह, उन्होंने कांग्रेस से आज जब इस्तीफा दे दिया तो कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। हालाँकि इसके बाद कांग्रेस की तरफ से भी कई प्रतिक्रियाएँ सामने आई। कुछ नेताओं का यह भी कहना है कि आज जो बुरे वक्त में साथ छोड़ के जा रहे हैं, कल को वही लाइन में लगेंगे साथ पाने के लिए। वहीं इसके साथ ही अटकलें लगाई जा रही थी कि कांग्रेस का दामन छोड़ने के बाद बीजेपी का दामन थामेंगे, तो वहीं आज बीजेपी का दामन भी थाम लिया है। बीजेपी मुख्यालय में सदस्यता ग्रहण की और उस वक्त कई दिग्गज मौजूद रहे सदस्यता ग्रहण करने के समय, वो अनुराग ठाकुर हो या फिर प्रदेश अध्यक्ष भी हो, तमाम बड़े नेता शामिल रहे और इस दौरान सदस्यता ग्रहण की दो अन्य लोगों ने भी सदस्यता ग्रहण की है। तो यही कांग्रेस को ये बड़ा झटका लगा है, क्योंकि कांग्रेस से ये पहले ऐसे नेता नहीं है जो बागी हुए हैं, और भी ऐसे नेता हैं जो बागी हुए जिन्होंने भाजपा का दामन थामा और कांग्रेस से पीछे हटे।
तो आरपीएन सिंह स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ मैदान में उतर सकते हैं, अब ऐसी भी अटकलें सामने आ रही हैं। और ये बात जब सामने आई है तो केशव प्रसाद मौर्य भी जब शामिल रहे थे, जब सदस्यता ली थी, और ये बात जब स्वामी प्रसाद मौर्य बीजेपी से छोड़ के गए और अब ये बात सामने आ रही है कि आरपीएन सिंह को स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ मैदान में उतार सकती है बीजेपी। आरपीएन सिंह यूपी में पूर्वांचल के पडरौना के रहने वाले हैं, वहां पे इनका काफी दबदबा है। और दिलचस्प बात यह है कि कांग्रेस के स्टार प्रचारकों की लिस्ट में भी शामिल थे। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। देश में कोरोना की चाल धीमी हो रही है, ये हम नहीं बल्कि आंकड़े कह रहे हैं। भारत में बीते कुछ दिनों से कोविड के केस तीन लाख के ग्राफ को पार कर गए थे, लेकिन मंगलवार को इसकी चाल धीमी हो गई। लिहाजा 24 घंटे में कोरोना के करीब 2.5 लाख नए मरीज मिले हैं। देश में कोरोना एक्टिव केस 22 लाख से ज्यादा हैं। फिलहाल देश में कोविड संक्रमण दर 15.2 फीसदी पर है। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के दो लाख पचपन हजार आठ सौ चौहत्तर नए मामले सामने आए हैं। वहीं दो लाख सड़सठ हजार सात सौ तिरपन रिकवरी हुई है और साथ ही 614 लोग कोरोना से जंग हार गए और उनकी मौत हो गई। देश में अब तक चार लाख नब्बे हजार चार सौ बासठ लोग कोरोना से मौत हो गई है और तीन करोड़ सत्तर लाख इकहत्तर हजार आठ सौ अंठानवे लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं। कोरोना को हराया है, यानी तीन करोड़ सत्तर लाख इकहत्तर हजार आठ सौ अंठानवे लोगों ने कोरोना को हराया है और स्वस्थ होके घर गए हैं। कोरोना की रफ्तार जहां बीते कुछ दिनों से काफी तेजी से बढ़ती हुई नजर आ रही थी, तो वहीं एक बार फिर कोरोना की चाल सुस्त पड़ती नजर आ रही है। ये आंकड़े बता रहे हैं क्योंकि कोविड के केस तीन लाख के ग्राफ को भी एक बार फिर पार कर गए थे, जहां ये तीसरी लहर बताई जा रही है और इस वक्त जितनी तेजी से मामले सामने आ रहे हैं तो तीसरी लहर का जो खतरा बताया जा रहा था उसको देखा जा रहा था। तीन लाख के ग्राफ को पार कर गया था कोरोना, लेकिन मंगलवार को इसकी चाल कुछ धीमी हुई है। 24 घंटे में कोरोना के करीब 2.5 लाख नए मरीज मिले हैं। देश में कोरोना एक्टिव केस 22 लाख से ज्यादा हैं। फिलहाल देश में कोविड संक्रमण दर 15.2 फीसदी है। एक बार फिर जागरूक किया जा रहा है जनता को मास्क के प्रति, सोशल डिस्टेंसिंग के प्रति, बेवजह घर से बाहर निकलने को मना करा जा रहा है। हालांकि इस बार जो कोरोना का रूप है वो सामान्य है, वो सामान्य फ्लू और सर्दी जुकाम बुखार जैसा ही है, काफी घातक नहीं है, लेकिन फिर भी कोरोना उन लोगों के लिए घातक साबित हो सकता है जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई है या फिर जो किसी बीमारी से ग्रसित है या फिर छोटे बच्चे जो वैक्सीन से वंचित हैं अभी तक, उनके लिए ये घातक फिर भी साबित हो सकता है। इन्हीं सबको ध्यान में रखते हुए चेतावनी जारी की जा रही है और कोरोना के नियमों का पालन करने की अपील भी की जा रही है। लगातार सरकार भी इसमें सतर्क नजर आ रही है। बात करें Uttar pradesh की तो Uttar pradesh में नाइट कर्फ्यू लगाया गया है। सख्ती देखने को मिल रही है, लोग बेवजह घर से बाहर निकलने में संकोच भी कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर लापरवाही की बात करें तो लापरवाही भी देखने को मिल रही है, जहां हमने देखा कि चुनाव का समय है और इसमें जनसभाओं में ये देखा गया कि लगातार भीड़ देखी गई है और इन भीड़ों का ये नतीजा रहा कि 3 लाख के पार को आंकड़े को पार कर गया कोरोना। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। रायबरेली नसीराबाद थाने में पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई है, जहां पुलिस ने महज 10 और 12 साल के बच्चे का गुंडा एक्ट में चालान कर दिया। वहीं इस मामले का संज्ञान लेते हुए सलोन SDM ने बताया कि इस मामले में जांच का आदेश दे दिया गया है। वहीं बच्चे के ऊपर लगाया गया गुंडा एक्ट भी निरस्त कर दिया गया है। तो बड़ी लापरवाही देखने को मिली है, जहां पुलिस की लापरवाही देखने को मिली। रायबरेली से ये खबर सामने आ रही है, जहां एक छोटे बच्चे जिसकी उम्र 10 से 12 साल की बताई जा रही है, उस पर गुंडा एक्ट लगाकर चालान कर दिया गया। और इस मामले का संज्ञान लेते हुए सलोन SDM ने बताया कि इस मामले में जांच के आदेश दे दिए गए हैं। बच्चे के ऊपर जो एक्ट लगाया गया था उसे हटा दिया गया है, गुंडा एक्ट निरस्त कर दिया गया है। तो पुलिस की ये बड़ी लापरवाही सामने आई है, जहां एक तरफ गुंडे और बदमाश खुलेआम घूमते नजर आते हैं और वहीं दूसरी तरफ 10 से 12 साल के बच्चे के ऊपर गुंडा एक्ट लगाया जा रहा है, इसकी कार्रवाई करी जा रही है। लेकिन जब ये मामला संज्ञान में आया, हालांकि SDM हरकत में आए, उन्होंने एक्शन लिया, मामले की जांच के आदेश दिए और बच्चे के ऊपर से गुंडा एक्ट निरस्त कर दिया। और इस खबर में हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता ओम शंकर जुड़ चुके हैं रायबरेली से। ओम शंकर, क्या है पूरा मामला? आखिर 10 से 12 साल के बच्चे के ऊपर ये एक्ट लगाने की क्या जरूरत पड़ी?
देखिए, नसीराबाद थाना क्षेत्र के अंतर्गत पूरे बिंधा मजरे बिरला गांव का मामला है, जहां पर एक लड़का जो है जंग बहादुर सिंह, उसकी उम्र 10 साल और एक दूसरा लड़का जो था उसकी उम्र 12 साल है। ये पुलिस वाले करते क्या है, होटल पान की दुकानों पर खड़े होकर वही लिस्ट बना लेते हैं और उसको जो है न्यायालय में पेश कर दिया जाता है। लेकिन अब की बार जो है कहीं ना कहीं जो है ये चूक इनको महंगी पड़ गई है, क्योंकि जैसे ही जब सलवंत के पास पहुंचा है उन्होंने फटकार लगाते हुए उक्त मामले की जांच के भी आदेश दे दिए हैं।
जी, जिस तरह से गुंडे बदमाश खुलेआम घूमते नजर आते हैं, उनके ऊपर गुंडा एक्ट नहीं लगता है, वही मासूम बच्चों के ऊपर लग रहा है। जब ये मामला संज्ञान में आया तो क्या कुछ एक्शन लिया गया अधिकारियों द्वारा?
हाँ, अधिकारियों द्वारा एक्शन लिया गया है, जांच के भी आदेश दिए। और आपको एक बात और बताते चले, ये पुलिस वाले करते क्या है कि जो विरोधी पक्ष के लोग होते हैं या जो भी जो है ए, होटल या पान की दुकान या ढाबों पर पहुंचकर ही लिस्ट एक तैयार कर देते हैं और उसी लिस्ट को ये आगे बढ़ा देते हैं, ना कि क्षेत्र में जाकर उसकी सच्चाई ये मालूम करते हैं।
जी
ये उसी का एक जीता जाता उदाहरण है कि 10 से 12 साल के बच्चों को एक सौ सात सोलह में पाबंद किया गया है। हालाँकि मामला जब SDM सलवन की न्यायालय की चौखट पर पहुँचा है तो SDM ने दोषी पुलिस अधिकारियों में फटकार लगाई है।
जी ओम शंकर, जिन बच्चों के ऊपर ये मुकद एक्ट लगाया गया था, गुंडा एक्ट, तो उनके परिजनों का क्या कहना है इस मामले में?
जी हाँ, परिजन खुद पहुँचे थे वहाँ पर SDM कोर्ट में और उन्होंने वहाँ पर जाकर बच्चों को वहीं पर ले जाकर पेश किया। तब SDM ने जब बच्चों की उम्र देखा और उनकी सर्टिफिकेट देखा, वो देखने से ये लग रहे थे 10 या 12 साल के हैं। तब उस थाने के थाना अध्यक्ष को भी तलब करते हुए फटकार लगाई और कहा है कि दोबारा अगर जो ऐसी गलती हुई तो कहीं ना कहीं आपको जो है वो निलंबन की कार्रवाई भी की जा सकती है।
ओम शंकर, हम ये जानना चाहेंगे कि जो ये गुंडा एक्ट लगाया जाता है, कब लगाया जाता है?
गुंडा एक्ट उस, उसके ऊपर लगाया जाता है जिसके ऊपर जो है कहीं ना कहीं जो है जो समाज के बैड एलिमेंट होते हैं या चुनाव को प्रभावित करते हैं।
जी
हालाँकि एक सौ सात सोलह की कार्रवाई अलग होती है, वो शांति भंग की आशंका होती है, लेकिन गुंडा एक बड़ी धारा होती है। इस तो इस मामले में पुलिस विभाग की एक चूक सामने आई है जो निश्चित ही कहीं ना कहीं SDM की फटकार के बाद बैकफुट पर नजर आ रही है पुलिस।
जी ओम शंकर, जिस तरह से चुनावी माहौल है और पुलिस काफी मुस्तैद नजर आ रही है और इस बीच ये लापरवाही, क्या कहेंगे? चुनाव में क्या कमी देखने को मिल रही है? जिस तरह से पुलिस की मुस्तैदी की बात कही जा रही है तो कहीं ना कहीं लापरवाही है, क्या कहेंगे?
देखिए, चुनाव आयोग हो, चाहे जिलाधिकारी हो, चाहे पुलिस अधीक्षक महोदय के लाख निर्देशों के बाद ये जो थाने के सिपाही या थाना अध्यक्ष है, ये अपने नंबर बढ़ाने के चक्कर में बगैर जो है गाँव या मौके पर जाकर जांच किए बिना होटल और पान की दुकानों से ही नाम नोट करके ले जाते हैं। इसमें होता क्या है कि जो प्रधान या बीडीसी या जो जिला पंचायत सदस्य होते हैं वो अपने प्रतिद्वंदी के नाम भी डलवा देते हैं। ये जीता जागता एक उसी का उदाहरण है।
जी
हालाँकि ये मामला संज्ञान में आने के बाद जो है दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई होना तय माना जा रहा है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता ओम शंकर शुक्ला जुड़े थे रायबरेली से। तो मासूम बच्चे को, बच्चे के ऊपर ये एक्ट लगा दिया गया था, जिसका मामला संज्ञान में आने के बाद हरकत में आया प्रशासन और एक्ट को निरस्त किया गया बच्चे के ऊपर से। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। देवरिया के मईल थाना क्षेत्र में एक युवती बीते 15 जनवरी से लापता है। वहीं परिजनों के मुताबिक युवती का मामा उसको बहला फुसला कर कहीं ले गया है, जिसकी शिकायत परिजनों ने पुलिस थाने में दर्ज कराई थी, जिस पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है और पीड़ित परिजन लगातार थाने का चक्कर काटने को मजबूर है।
सर मेरी बहन पंद्रह तारीख से ही घर से भाग गई है। इसी के सिलसिले में हम लोग थाने पे आ रहे हैं। एफ आई आर भी दर्ज है गुमशुदा का। और जो जिसके अंदर में हमारा केस चल रहा है, जो दरोगा साहब है, उनको कॉल भी किया जा रहा है, वो कॉल भी नहीं उठा रहे सर। अब अभी आज नौ दिन हो गया, कुछ भी हमको यानी सूचना नहीं मिला कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ है। और सर्विलांस में नंबर भी डाल दिया गया उनके सामने, वो पेपर में लिखित दिए भी है, लेकिन अभी तक कोई मैसेज नहीं आया सर। अभी हम लोग क्या करें, आप ही बताइए।
हम थाना में आइल बानी साहेब हम रोज मन बराबर थाना में आवत रहतनी डेली।
क्या हुआ?
हमारे लड़की भग गई है मुकेश नाम का लड़का।
कौन लेके भगा? क्या लगता है लड़की का?
वो लड़की के मामा लगता है। अब पुलिस बोल रहा है ठीक है हम लोग खोजेंगे अभी तक ले नहीं खोजा तो हम लोग परेशान हैं।
तो देवरिया से खबर सामने आ रही है, जहाँ युवती लापता है। 10 दिन से पुलिस पर कार्रवाई नहीं करने का आरोप भी लगा है और ये मामला मईल थाना क्षेत्र का है, जहाँ 15 जनवरी से लापता है युवती और परिजनों के मुताबिक युवती का मामा उसको बहला फुसला कर कहीं ले गया, जिसकी शिकायत परिजनों ने पुलिस थाने में दर्ज कराई है, जिस पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है और पीड़ित परिजन लगातार थाने का चक्कर काट रहे हैं। तो 10 दिन से लापता युवती थाने में तहरीर भी दी गई है और इस बहला फुसला कर ले जाने की बात कही जा रही है परिजनों द्वारा और शक जा रहा है मामा पे। बताया जा रहा है कि जो व्यक्ति लेके गया है रिश्ते में वो युवती का मामा लगता है और बहला फुसला कर युवती को अपने साथ ले गया है। दस दिन से लापता है युवती और परिजन परेशान है, लेकिन पुलिस पर कोई कार्रवाई नहीं करने का आरोप लगा है। तो शिकायत भी इसकी कर दी गई है पुलिस को और उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई है। दस दिन का वक्त बीत गया है, युवती लापता है और उसका कोई अता पता नहीं है, परिजन परेशान है, रो रो कर बुरा हाल है, लेकिन युवती का कोई अता पता नहीं चल पा रहा है। देवरिया के मयल थाना क्षेत्र का ये मामला बताया जा रहा है, जहाँ से एक युवती बीते 15 जनवरी से लापता है। आज 25 जनवरी तारीख है और परिजनों के मुताबिक युवती का मामा उसको बहला फुसला कर कहीं ले गया है, जिसकी शिकायत भी की गई है। पुलिस की कहीं ना कहीं लापरवाही देखने को मिल रही है, ढुलमुल रवैया देखने को मिल रहा है। परिजनों की शिकायत के बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। इस खबर में हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता रवि रावत जुड़ चुके हैं देवरिया से। रवि, क्या है पूरा मामला, परिजनों की क्या मांग है?
बता दें कि ये देवरिया जनपद के मईल थाना क्षेत्र के गाँव का मामला है, जहाँ एक युवती लगभग 10 दिनों से लापता है और परिजन थाने पे जाकर गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करवाए, लेकिन अभी तक 10 दिनों के बाद भी युवती का कुछ पता नहीं चल पा रहा है।
जी, तो परिजनों द्वारा क्या बताया गया है, आखिर जो व्यक्ति लेके गया युवती को, जो मामा बताया जा रहा है, वो क्या कुछ बता के लेके गया था घर से युवती को?
जी जी, परिजनों का आरोप है कि मेरे ही बगल की लड़की के मामा काफी दिनों से लड़की से बात करते थे और लड़की को बहला फुसला कर लेके चले गए और मैं जब दरोगा साहब को फोन करता हूं तो दरोगा साहब हमारी फोन नहीं उठाते हैं।
और परिजनों में काफी रोने का भी माहौल बना है।
जी जी बिल्कुल। रवि, हम ये जानना चाहेंगे कि जो युवती गुम है उसकी उम्र कितनी है?
उसकी उम्र लगभग बालिग है, 20 से 22 साल बताया जा रहा है उसकी उम्र। और लड़की के परिजनों का आरोप है कि मैं थाने में हर रोज जाता हूं, लेकिन पुलिस मेरी एक नहीं सुनती है और मेरी बहन का कुछ पता नहीं चल पा रहा है।
जी रवि, पुलिस का इस मामले पे क्या कहना है? जिस तरह से परिजनों द्वारा आरोप लगाया जा रहा है कि युवती लापता है, कोई कार्रवाई नहीं करी जा रही है, पुलिस का क्या कहना है?
पुलिस पुल पुलिस एसओ महोदय से कल बात हुआ था, महिला एसओ ने बताया कि लड़की का नंबर सर्विलांस पे पड़ चुका है और लोकेशन नहीं मिल पा रहा है, जिसके वजह से लड़की का पता नहीं चल पा रहा है। जैसे लोकेशन मिलेगी हम लड़की को ढूंढ कर लाएंगे।
जी, तो 10 दिन का वक्त हो गया है, अभी तक क्या सिर्फ नंबर कोई सर्विलांस पे डाला गया है या कोई और कदम भी उठाए गए हैं लड़की को ढूंढने के लिए?
जी न, जी जी लड़की के भाई द्वारा कम से कम 3-4 नंबर उपलब्ध कराया गया, लड़की का फोन भी आ चुका है 1-2 बार, फिर भी पुलिस कुछ पता नहीं कर पा रही है और लड़की का नंबर सर्विलांस पे पड़ने के बाद भी अभी तक लड़की का कुछ पता नहीं चल पाया है।
जी रवि, क्या युवती से संपर्क हो पा रहा है परिजनों का?
हाँ, परिजनों का ये बताना था कि युवती एक मौसी के लड़की के मोबाइल पे फोन की है लगभग 2-3 बार और वही नंबर हमारे पास है और नंबर को मैंने थाना अध्यक्ष को दिया है, लेकिन उसके बाद भी अभी तक मेरी बहन का कुछ पता नहीं चल पाया है।
जी रवि, अगर युवती सुरक्षित है तो परिजनों की क्या मांग है? क्या वो सिर्फ घर वापस लाना चाहते हैं?
परिजन जी जी परिजन बस ये मांग कर रहे हैं कि मेरी लड़की कैसी है, सही सलामत घर वापस आ जाए। मेरी लड़की का मतलब वो चेहरा देखना है कि वो कैसी है इस समय।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता रवि जुड़े थे देवरिया से। 4 बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।